आपके पास redmi note 13 है, 13 pro है, प्लस है, कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप three finger screenshot की प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं अगर ये शो नहीं कर रही है। जैसे कि मैंने तो यहाँ पे ऑन कर रखा है तो ऐसे screenshot आ जाता है। आपका नहीं आ रहा है तो आप जाएंगे सेटिंग पे, स्क्रॉल करेंगे, एडिशनल सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे, इस टाइप से ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे ना आपको गेस्चर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, गेस्चर शॉर्टकट, और यहाँ पे टेक अ screenshot, इस पे क्लिक कर लेंगे। इसको ऑन रखेंगे, इसको ऑन रखेंगे। अब ये तो पावर बटन वाला आपको पता ही होगा कि पावर बटन और वॉल्यूम अप बटन, ये वॉल्यूम अप बटन और पावर बटन को दबाएंगे ऐसे तो screenshot आ जाता है। बंद हो गया, ये आजा। वॉल्यूम डाउन बटन, सॉरी ये मैंने इसको स्किप कर दिया था, इस प्लस को देख लिया था। वॉल्यूम डाउन बटन और ये पावर बटन से आपका screenshot आ गया। और बाकी ये जो थ्री फिंगर वाला है ऐसे करके इसको यूज़ करेंगे, इसको ऑन करके, ठीक है। बाकी लॉन्ग screenshot के लिए ना आपको यहीं पे ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे कि इस पे आप जाएंगे ना, screenshot लेते हैं तो यहाँ स्क्रॉल का ऑप्शन आ जाता है। तो ये स्क्रॉल का ऑप्शन आ क्यों नहीं रहा? <clears throat> तो हो सकता है ना यहाँ पे कुछ एरर हो, ये स्क्रॉल के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे ना तो यहाँ पे अपने आप स्क्रीन चलती रहेगी, आपका screenshot आता रहेगा, स्टॉप कर देंगे। तो ऐसे करके आप फुल सेटिंग कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।